मैं आपके मस्तिश्क पर आपके दिल में एक प्रश्न छोड़ कर जाना चाहती हूँ मुझे नहीं पता कि आप मुझे किस प्रकार से स्विकार करेंगे लेकिन मैंने सुना है कि कवी का एक धर्म होता है मेरी कलम ने कविता लिखी तो मेरा एक धर्म आप तक पहुचाने का प्रयास करती हूँ एक गीत मैंने ऐसा लिखा जिसे आप तक पहुचाना बहुत जरूरी है और इस पावन मंच से आप तक पहुचना जरूरी है कवियों के लिए बिलकुल नया गीत है मुझे आदेनिय हरियों पवार जी का आशिरवाद इस गीत के लिए मिला वो गीत में आप तक पहुँचाती हूँ रेम की बात करने का प्रयास किया है रुकमणी श्री कृष्ण की पतनी यहां बहुत सारी नारियां बैठी हुई है आदेनिय रेखा गुपता जी मेरे सामने मैं उनके सामने कावेपाट कर रही हूँ मैं उन तक ये गीत पहुचाती हूँ जितनी नारियां यहां बैठी है रुकमणी श्री कृष्ण की पतनी वो श्री कृष्ण से एक बात कहती है वो श्री कृष्ण से एक प्रश्ण करती है वो एक कष्ट अपने मन का उन तक पहुचाती है वो क्या कहती है उनका कष्ट ये नहीं कि श्री कृष्ण ने उन्हें मान नहीं दिया उनका कष्ट उन्हें राधा से कोई शिकायत नहीं उन्हें श्री कृष्ण को प्रेम करने वा करने का ढंग बदल गया है उसके रहने सहने का ढंग बदल गया है लेकिन मैं कहती हूँ नारी कितनी भी आद्धोंनिक हो जाए जब वह सच्चा प्रेम करती है तो अपने अंतरमन को तुमेरा दाम हो जाए, ना राधासा, ना मीरासा, विरह मंजूर है मुझे को, चौथी पंक्ती पर हाथ त्यार हो, और आपका समर्थन मुस्तक पहुँचे, कि मैं तेरे नाम हो जाओ, तुमेरे नाम हो जाए, मैं तेरा दाम हो जाओ, तुमेरा दाम हो जाए, ना राधासा, ना मीरासा, विरह मंजूर है मुझे को, बनू मैं रुकमनी तेरी, तुमेरा शाम हो जाए, वो रुकमनी श्री कृष्ण से क्या कहती है, दो मिट का गीत है, मैं आपके बीच पढ़कर अपनी जगे लेकि हूँ, मुझे मंच का भी मंच आईए, कि साथ हमारा जनम जनम का, साथ हमारा जनम जनम का, रिष्टों का संसार, कहते हैं संसार में एक शास्वत रिष्टा, जिसे पती और पतनी कहते हैं, जिनका जनम जनम का रिष्टा होता है, जिनका साथ जनम का जनमों जनमों का रिष्टा होता है तब कहती हूं सुनेगा कि साथ हमारा जनम जनम का रिष्टों का संसार फिर भी जगने प्रीत को मेरी किया नहीं स्वीकार प्रशन मेरा क्यों राधा ही है प्रशन मेरा क्यों राधा ही है मोहन का आधार हां इस जगने प्रीत को मेरी किया नहीं स्वीकार बहुत अच्छा है, बहुत बहुत धन्यवाद, मुझे इतना समर्थन, मैं पहली या दूसरी बार इस गीत को पढ़ रही हूँ, और आपका समर्थन मुझे बताएगा कि मैं देश भर में इस गीत को कैसे ले करके जाओंगी, सुनेगा कि प्रश्न मेरा क्यों राधा ही है, मो जोहन का आधार, हाँ इस जगने प्रीत को मेरी किया नहीं स्वीकार, क्रिश्न ने उन्हें क्या क्या दिया, वो सब कुछ गिनाती है, और पूरी इमानदारी से स्वीकार करती है, आप तक पहुंचाती हो, सुनेगा, कि वचन कि ये पूरे तुमने कसमे सब मन से मानी, मान दिया पतनी का मुझ को मैरा जा की रानी, मान दिया पतनी का मुझ को मैरा जा की रानी, सजा के तुमने मांग को मेरी दिये सभी अधिकार फिर भी जगने प्रीत को मेरी किया नहीं स्वीकार क्यों इस जगने प्रीत को मेरी किया नहीं स्वीकार कृष्ण बहुत बड़े नटवर थे उन्होंने सोचा इसमें भी उनकी कोई ना कोई कोई खेल होगा तब वो कहती है सुनिएगा कि साध के सासों में खामोशी ले शब्दों में पीडा साध के सासों में खामोशी ले शब्दों में पीडा पूछती हूँ ओ नटवर तुम से थी कैसी ये क्रीडा क्या कि स्वयम प्रभू को जीता मैंने स्वयम प्रभू को जीता मैंने प्रजग से गई हार इस जगने पीड को मेरी किया नहीं स्वीकार नहीं स्वीकार अंतिम बंद आप तक पहुचाती हूँ रुकमणी कृष्ण से क्या कहती है वो बात आप तक पहुचाती हूँ ने किसी से कोई शिकायत नहीं और किस खूबसूरती से उन्होंने शिरी कृष्ण से अपना मान मांगा, अपनी जगे मांगी, अपना अधिकार मांगा, मैं आप तक पहुचाती हूँ, सुनियेगा, कि जग उन्हें किस प्रकार सुईकार कर सकता है, सुनियेगा, अंतिम बंद आप तक होती है, तब इस बात का उत्तर देते हुए, पूरे मंच को मैं समर्पित करती हूँ, मैंने कुछ अच्छा लिखने का प्रयास किया हो, तो मुझे आपका मन मिले, आदर्निय दिनेश रगवनशी जी, जो गीतों के राजकुमार हैं, वो यहां बैठे हुए, मैं उन तक बा सुहाए, कष्ट मेरा फिर क्यों इस जग में राधे शाम कहाए, कष्ट मेरा फिर क्यों इस जग में राधे शाम कहाए, और क्या कहती है, कि यही निवेदन है तुम से, इतिहास में हो यह सुधार, यदि आप भी उनका समर्थन करते हैं, उन्होंने किसी से कोई द्वेश न किसी से कोई ऐसी बात नहीं कही केवल अपनी बात मांगी तब आपका मन और आपका समर्थन मुझे मिले मैं अपनी जगे लूँगी कि जब गौरी संग शंकर सीता के संग राम सुहाए कष्ट मेरा फिर क्यूं इस जग में राधे शाम कहाए यही निवेदन है तुमसे इतिहास में हो ये सुधार यही निवेदन है तुमसे इतिहास में हो ये सुधार राधे क्रिश्न के साथ रुक्मनी क्रिश्न करो सुईकार